हाँ जी, गुड मॉर्निंग। तो जिन लोगों का रिजल्ट आया है सीए इंटर का, <clears throat> क्योंकि मेरी बैच जून में स्टार्ट हो गई थी और बहुत सारे बच्चों का कहना है कि यार सर हमको भी लाइव चाहिए, पर क्योंकि आपकी क्लास स्टार्ट हो चुकी है तो हम बीच में अटेंड नहीं करना चाहते, ठीक है। और प्लीज़ अगर कोई न्यू बैच है तो बताइए। तो मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, प्लानिंग था न्यू बैच इवनिंग में स्टार्ट करने का, पर उसकी वजह से दो बैच में लेना नहीं चाहता, उसकी वजह से मेरे जो एग्जिस्टिंग बच्चे हैं उनसे, उनको मुझे रिवीजन करवाना है, इवनिंग बैच तो नहीं हो पाता। लेकिन एक बात है, एक अगस्त से, फर्स्ट अगस्त से seven thirty to nine thirty, seven thirty to nine thirty जो मेरी क्लास होती है मॉर्निंग में, मॉर्निंग सेवन थर्टी, वो सेवन नहीं है सेवन थर्टी है, उसमें एक चैप्टर स्टार्ट हो रहा है डेरिवेटिव्स, ठीक है सर, डेरिवेटिव्स। जिन लोगों को रजिस्ट्रेशन करना, मान के चलो कि ये न्यू बैच है, इट मीन्स पहले जो, जो, जो दो चैप्टर हुए हैं पोर्टफोलियो एंड म्यूचुअल फंड, उसका इस डेरिवेटिव से कोई लेना देना नहीं है, डेरिवेटिव और इसके आने वाले चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है। तो आप ऐसा समझ सकते हो कि ये आपकी फ्रेश बैच है और आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको लाइव में इंटरेस्टेड है तो आप लाइव ज्वाइन कर सकते हो एक अगस्त से। आपका ऑडिट ऑडिट में भी आप बिजी थे, सॉरी आईटीआर में भी बिजी थे, आपका जुलाई एंड है, जुलाई खत्म कीजिए, एक अगस्त से ज्वाइन कर सकते हो। मॉर्निंग बैच रहेगी, मॉर्निंग ही रहेगी, इवनिंग नहीं रहेगी। और आपको विश्वास नहीं होगा, आपको ऐसा लगेगा कि यार न्यू बैच ही है, हालाँकि दो चैप्टर हो चुके, वो दो चैप्टर मैं आपको लास्ट में कवर करवाऊँगा, हालाँकि रिकॉर्डेड है, पर लाइव अगर रिकॉर्ड लाइव लेना चाहते तो सर रिकॉर्डेड से हमको कोई मतलब नहीं है, तो आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो फर्स्ट अगस्त से, ठीक है। मान के चलना कि न्यू बैच है। और पिछला सर हाँ, इसके लिए हमको क्या सी ए इंटर एफ एम का नॉलेज चाहिए? कुछ नॉलेज नहीं चाहिए भाई, भूल जाओ। आपने अगर एफ एम नहीं भी पढ़ा है ना तो भी आप स्टार्ट कर सकते हो, हंड्रेड एंड वन परसेंट लिख कर देता हूं, आपको समझ में आएगा। पहला चैप्टर आपका डेरिवेटिव होगा, तो अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो, न्यू बैच मान के, न्यू बैच ही मान लो, न्यू बैच है, ठीक है, ओके। बाकी तो सब आपको पता है। थैंक यू सो मच. बहुत सारे बच्चे जो वेट कर रहे थे वो चाहो तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। अ, सर, अ, कहाँ से कैसे परचेज करें तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे। Okay bye.